तालिबान ने ये भी कह दिया, उनके कमांडर जो है, उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान जरा अलग रहे और हमारे लिए हम खुद ही बात कर लेंगे दुनिया में जिससे भी करनी है मिल जाएगा, आप उनके चैनल को भी जाके सब्सक्राइब करें, तो चलिए, साथ मिलके ये वीडियो देखते हैं, जै हिंद, जै भारत. हमें जी जॉइन किया है तारिक फते साब ने और आज हम उन से समझने की कोशिश करेंगे, कि जो अभी दो हमने दो जो कहना चाहिए कि पाकिस्तान और इंडिया के, उनको हमने सुना, युनाटिड नेशन जरा अलग रहे, तो क्या देखते हैं, क्या फरक रहा दोनों की दुनिया में जिस से भी करनी है, बहुर शुक्रिया सर कि आपने जॉइन किया, थैंक यू सो मच, सर क्या कहेंगे आप, कैसी लगी आपको दोनों की, दोनों की एक की रिकॉर्डिड और एक की लाइव स्पीच आपको माँ पे, लेकि एक तो बोर्ल लीडर्शिप में गिना जाता है, अच शफ्स अपनी जबान में बोलता है, उसे कुछ जजक नहीं है, दुनिया की सबसे बड़ी जहुरियत, सबसे बड़े मुल्टी नैशनल कंट्री का लीडऱ् जिस को कोई दर गुजर, नजर अंदाज नहीं कर सकते हैं, यह कोई, और दूसी जगा, एक ऐसा जिसके बारे में उसे खुद नहीं पता है कि वो इस उन्शूर अबाउट वर्ल पॉलिटिक्स, तो क्या जाके कहेगा वहां पे, मैं इमरान खान साथ की बात कर रहा हूं, वो साथ उनको लगता है, ऐसा, देखें, जो इंप्रेशन पढ़ता है, वो यह है कि यह परसिंड की डाज़ेंट नो मुच अबाउट इंटरनेशनल अपैर्स, वो कह रहा पार्टनर्शिप तालिबान की और अमेरिका की, अब अंदादा लगाईए कि यह बीस साल होगे नाइन इलेवन को, जिसको अभी तक समझ नहीं आए कि दुनिया के अंदर यह जो तसादम है, यह कि के नतीजे में यूनाइट नेशन्स या उससे पहले लीग आफ नेशन्स साथ, और दूसी तरफ हो हैं जो पुक्ता यकीन रखते हैं कि उनका मकसद हयात यह है कि दुनिया भर में जो एक सुपीरियर मज़भा इसलाम, उसका, उसकी वो हकूमत हो, यानि खिलाफत हो, चाए साल को लानें, सिश्टीन इटी त्री का नाइन इलेवन हो या पीस साल पहला नाइन इलेवन हो, उनकी नजरिया दूसरा है, वेस्ट के अंदर ये परिशानी है कि जो नाइन इलेवन के बाद भी नहीं उनको समझ में आया है, यह हमारे साथ को क्या रहा है, तो आप देखि कोई अब हकी चुपी बात तो नहीं है, वो भी ट्राइबलिजम इस तरह जा रहा है कि आप देखिए कि ऐस्ट्रेलिया ने फ्रांस के साथ कांट्रेक्ट कैंसिल कर गिया कि हम इंग्लिश बोलने वालों का अलाइन्स बनाएंगे, लेकिन इंडिया को आप तर्टुजर नह है, एक 18 के अंदर खिलाडी है और दूसरे 12th मैन जिसे नहीं होता, 12th मैन भी क्या 12th मैन, 13th, 14th मैन जो है वो पाकिस्तान की हैसियत है और वो अगर जिसको नहीं नजर आ रहा है, वो खाबों की दुनिया में है, देखिए आप कोई एक्सपेक्टेशन ही नहीं है आप से, आ आप कुछ भी बोलें, आप तो नाइट सूट पहन के वाइट हाउस में चले जाते हैं, शलवार कमीज पहने वे, आपको एरपोर्ट पे कोई नहीं लेने आता, ना आपका कोई विजिट कोई एहमियत है, ना आप कुछ कर सकते हैं, आपने सारी जिंदगी अपनी, जिना सा से लेके आद तक वेस्ट की, इस वेरी क्रूड वर्ड बर दलाली की है, आप अगर वुली खान की किताब फैक्स और फैक्स पड़ने तो आपको पतर चलेगा कि पाकिस वज़ा से बना और क्यों क्या उसकी जरूरत थी और अब कोई जरूरत नहीं है, तो ये खामखा की बा जादा जीचे जाएंगे तो ऑस्ट्रेलिया के प्राइमिनिस्टर ने क्या आगा पाकिसान तो उन कैटिगरी में आ गया, चाड या तुमालिया या मेलडाइब्स की ज्यादा इम्पोर्टेंट्स है, क्लाइमेट चेंज की वज़ा से पाकिसान ने तो अपने पॉर्ट को बेच दिया अपने जजीरों को बेच दिया अपने मुल्क को बेच दिया चीन के आगे तो it is of no significance what he says. The point is that Prime Minister Modi addressed the United Nations General Assembly in Hindi. He talked about himself as about India के जहां एक चाय वाले के बेटे जो अपने अब्बा को मदद करता था चाय बेचने में आज वो आपको जो यूए जिनरल Assembly में address कर रहा तो जो potential है इंडिया की उसको पाक्सन ना माने क्या फरक पड़ जाता है लेकिन दुनिया में आप सुचीए 29 स्टेट चार सो जबाने छे दुनिया के बड़े मदभ जहां बुद्धा पैदा हुए वही राम की जगा है वही महाभारत साउधिरेविया पड़ा रहा है अपने बच्चों को रमाइन जहां exist करती जहां मौंजोदारों है सब कुछ है उसके सामने आप रख रहे हैं बाबर टू मिजाइल यूएन जेनल असेम्नी बोल्डर मिजाइल फेल हो गया आपका वह पहला कौन सा बाबर सेक्सेस्फुल हुआ था जो दूसरा फेल हो जाना था ना वो पैदा हुआ ना मरा यहां छुपता वा गया हिंदुस्तान पर पा पारत का असली चेहरा जो है वो चाक कर दिया लोगों के सामने कर दिया तो उस पे हमारे दोस्ते हैं उन्होंने कहा के यह सुन सुनके तो मेरे कान चाक हो गए हैं पता नहीं चेहरा चाक हो है के नहीं तो उन्होंने का इससे अब इस इन अलफास का जो है वो तस जो कहना चा जिन दो मुलकों का तालुक ही नहीं है इन से यह तालिबान 48 में भेज़े थे थे ना आपने 47 में जमून कश्मीर में जिससे बलतिस्तान और यह सारा कब्जा किया आपने कैप्टन ब्राउन थे एक फाजी अफसर जिसने पूरा बलतिस्तान हवाले कर दिया था पाकिसान में जिनासाब और मुस्लिमी को तो पता ही नहीं था कि हमारे हिस्से में आ गया उनका मकसद था कि सोविए फोर्स जो है जो उस वक की यूएससर थी वो बिलकुल वक्षन टुनिंसला के ऊपर थी उन्हें उठा के पिशावर के करनल को दे दिया कि यह यार यह तो अपने तरफ करो पाकिसान में डाल दो इसको कि इंडिया से दोस्ती ना हो जाए क्योंकि इंडियन का नैशनल कॉंग्रिस या कॉमनिस पार्टी या लेफ्ट इस दूसरी जमातें थी जो लोग भंगत सिंग से इंस्पायर होते थे जो आजादी की जंग लड़ रहे थे किसने लड़ी जाए उनको तो ठेके पे मिलाया कि ये इस तरह मुस्लिम लीग कॉंग्रिस को तोड़ना है तो इसमें मुस्लिम लीग बनाओ ये सब लिखा वाया और एवरी डीटेल इस प्रिंटिड इन वली खान जो पड़ा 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 असल में पढ़ना मुश्किल बहुत है पाक शोग में कह दिया है धाए साथ साल प्रॉफिट के महम्मद के डेथ के बाद जो लिख दी है मुझे कह रहे हैं ये कानूने कौन किस ने लिख दिया वहिए मय्यदों को किस ने बना दिया खलीफा मारे आद तक हम महम्मद बिन कासिंगों कहते हैं उसने पाकिसान की पहली व पाकिसानी की सोच क्या है ना इनको पढ़ना आता है ना लिखना आता है 500 किताबें चप जाएं तो बेस्सेलर होती 250 मिलियन लोगों के पॉपिलेशन में तो इट इस लॉस्ट कॉज ये खुद अपनी आखरी आप के खिलाप बोलने लग जाएंगे लोग ये हिच्कियां है आखरी आड़ेट्या अलग मुल्क हो सकता है इस्टीमौर हो सकता है रिजगा मुल्क हो सकता है क्योंके वह पहले मुल्क थी कि ये थी सिंद्ध के अंदर क्यों डिजॉल्व होगी कि ये सब छोड़े तो अब तक्रीट भी इम्रान खान करेंगे तो क्या करेंगे वो खुद उनकी अम्मा जलंदर से हैं वो बंते पठान दूसर इनकी गार्मेंट उतनी ओशियार है के नवाज शरीफ साब लंदन में बैठे वे और यहां पर उनके वैक्सिन लगने का सर्टिफिकेट बन गया के नवाज शरीफ को क्रोना वैक्सिन ने देखिए बात सारी यह है कि हमारी पूरी यह जो सतर साल की हिस्ट्री है या उ फूजी भरती करनी थी मुसलिम एरियास से अंग्रेज के लिए लड़ने के लिए ताके बो कहीं नेता जी की फौद में आजाद हिन फौद में ना चले जाए तो इस चेकर में मुहमद अली जिना टाइप के और लियाकत अली खान टाइप के लोगों को यह आफर मिलती जात इंडिया इंडिया विच वज आ हूम एंड कट इट आउट एंड देन क्रिएट फिलॉसफी के इसको जस्टिफाई कैसे करें यह होता है ना क्यू एडी नीचे लिखते हैं यह रिवर्स एंजिनियरिंग कर रहे थे कि इस तरह हिंदुस्तान के बाजु कड़ जाएं मुसल मुसल्मान इनको और्दू के पीशे लगा दो वो शरम के मारे पंजावी में बात नहीं करता को इमेजिन करें अवरान खान जागे पंजावी में तक्रीर करता अगर असेंब्ली में लेकिन यह कैसे पठाने सार जो पंजावी बोलते हैं पठान तो पंजावी नहीं नहीं कि हखानी जो लोग हैं उनको उनको नोने मना दिया और हुसान हाकानी परेशान हो गहे इनों ने मिला दिया पुछ टून से वह अधर परेशान या वह पठान परेशान के हो क्या रहा है उन्होंने मौसिन दावर ने बड़ी सखत किसम की ट्वेट की तो यह क्यों इस तरह के की situation पैदा कर देते हैं आपने ख्याल से ये बदनसीबी है ऐयुद खान के जमाने से चली आ रही है पुराम मुहम्मत के जमाने से एक तो पाकिसान हमारे आपकी जनरेशन के लोग हैं उनको किसी को पूछ नहीं कि 56 में प्राइम मिनिस्टर कौन था दे बूट नो थे डूंट का फ्रांस का सपोर्ट किया था एक कुछ पता है नहीं पता होगा इन लोगों को सीटो सेंटो तो जाने दें यह समत्ने भुट्टो साहब आए थे उसके बाद फिर पाकिस्तान बनने लगा और एक जियाव लगत कहीं यह प्ले चल रहा है तो इस लो इन-डेप्थ अनालिस कि दुनिया में कोई कहीं नहीं आपको मिलेगा कि पीपल डॉंट नहुदे आप मोजंबीक जाएं उनको पूरा पता है ना कि कहां के या नाइजीरिया में हैं कि हम नाइजीरियन वो हैं फार्मर्स हैं और यह नाइजीरियन हर्डर्स हैं Central African Republic में लोगों पता आर्जिंटी पाकिस्तानी बंजाबी से विचारों को नक्वी नाम के आगे लगा देते हैं अर तेरह क्या काम है नक्मी से भई रंजीत सिंग की तुम अलाद हो इनो हिंदुों के राम के शहर में रहते हो लावर में केश कसूर है और बातें करते हो ऐसे जैसे लगनों से अभी ट्रें से उतरे हो पान खाने का शौक ऐसा मरा जा रहे तुम्हें से चले जब अंग्लिजिस में चले जाते वो था पाकिस्तान उन्होंने नाम अपना बदल लिया यह रियालिटी जिस दिन आएगी समझ में पाकिस्तान को इंतहाई जहीं किसम के लोग हैं यह जो खिता है जिसे आज आप पाकिस्तान कहते हैं जिस अमेजिंग पोटेंशन और अमेजिंग प्लेस्मेंट चाइना से इंडिया से अरेबिया से इरान से किस चीज से आपका बार्डर नहीं मिला हुआ गल्फ और वामान के मुझ पे बैठे हुएं आप आप बस मारे जा रहें अब कल खबर अब फिर कैनेडा में आके एक शॉपिंग मॉल खरीद लें एक डॉलर स्टोर खरीद लें और लिव हैपली अवराव तो इसर यह जो इन्हों ने भेज़े कश्मीर पे बात करने के लिए शारियार आफरीदी वह भी अमेरिका की जो रोड्स पे चल रहे थे और वहां के लो यह देखते नहीं है यह इनका वजूद है हिंदू से नफरत गजबा हिंद की बुनियाद पर पाकिसान बना था एक ऐसे शक्से बनवाया था जिसको मस्जिद में जूते पहनने का शौफ था जिन्दिगे पहली जब मस्जिद में जब गया तो ही वह वह वेरिंग शूज यह तो आपका काइद आजम है और काइद मिलत जो है वह चूड़ी दार पजाम पहन के वहां से आगए हर्याने से तुमक ठलो वह आके बैठ गया प्राइम मिनिस्टर बन गए जिस इलाके में उन्होंने जिन्दिगी में कदम नहीं रखता वहां के प्राइम मिनिस्टर बन हुसेन शहीद सौरवर्दी वाजी चीफ में प्राइम मिनिस्टर अफ एनी प्राविंस्ट आट साइड जॉइंट पाकिसान वहां 46 में आपने डिरेक्ट एक्षिन करा के हिंदूओं को मारना शुरू किया ताके वह आपको मारें ताके फिर आप अंग्रेज पर जाएं हुटपातों पे मारा विहायलियों को वो जो ब्लाशें गहीं ट्रेन में तो यह बैटके दूआ कर रहे थे कि या ला को हिंदू पटना के अंदर मुस्लमानों को मारे ताके पाकिसान का केस बने सब्सक्राइब करें तो यह जो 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 जानते हैं मर गए बिचार रहे हमारे कई दोस्त जो हमारे seniors थे जो जानते थे मेर बिजिंजो थे वली खान थे सियार असलम थे I don't know whether he is alive or not but Mirza Ibrahim ये people with great wisdom lived in this country and were decimated आपका एक governor general ने का के मैं गोरे कबरिस्तान में मुझे दफन करो गुराम अम्मद उनका नाम था पहली assembly को dissolve किस ने किया इस speaker जो थे मौलबी तुफेल एमन नाम था उनका क्या कुछ नहीं हुआ आपका पहला election मैं बातों से हट रहा हूं but the first election in Pakistan was in East Pakistan जिसमें जग्तू फ्रंट ने Muslim League को दो सीटे मिली they were swept aside by the जग्तू फ्रंट जिसमें शेक मुझीब भी थे इस औरवर्दी भी थे सारी पार्टियां थी and the Pakistan जिन्दाबाद party got two seats in 1953 मैं आपको किसे बता हूं एक शक्स को जेल में डाला मोनी सिंग उनका नाम था मेहमन सिंग से on the day Pakistan was created and he got out of jail the day Bangladesh was liberated 25 years in prison गफार खान को जेल में नहीं रखा अपने सब को जेलों में रखके अयूब खान साब आके बैठ गए साथ उनके भुटों बैठे आज भुटों के चाहने वाले भी यह नहीं सुनना चाहते कि आयूब खान राइट हैंड मैं जिसको वो डेड़ी कहते थे वो अयूब खान थे फीड मार्शिल खुद ही बन गए अपने आपको अपॉइंट करके वो अयूब खान वीकेम फीड मार्शिल एंड भुटों साहब विधिम सबके नाम इधर उदर आपको पता चल जाएंगे तो सब जाहर है जब यह जो पाकिस्तान इस्टेडिस पढ़ के चार बड़े प्रोजेक्स के नाम बताई है तो उसमें लोगों ने इतना मजाक उड़ा है लोगों ने का सबर काड है और घबराना नहीं है और बादा नहीं क्या कुछ लिखा तो वो यह तो हाल है यह पढ़ा रहे हैं स्टूडेंस को अब सोचें अब क्या कहेंगे कि आपका founder of the nation एक बच्ची को भागा के ले गया उस पर जना का केस चलना चाहिए और वो भी अपनी दोस्की बेटी को सोला साल की उमर की लड़की लेके भाग गए जना साब और इस्लामित मुम्लिकत बना रहे हैं तू यह लिव्ट विव्ट अचाइड सेक्शुल रिलेशिंस विटर एंड ही वस रिवॉर्ड इटाइटल काईदी आजब सं ineVISन को सार इनको इतना बड़ा एक इतनी बड़ा एक मौकर मिला था इम्रान खान सापको कि शूच्च के रहें करोमावारेस के लिए हम क्या कर रहें वैक्सिन के लिए हम क्या कर रहें कॉन Και क है करेंगे जो टर्रिक का एक जूट के ओपर कितने जूट खड़े करें आप आप मोदी साब गए उन्होंने हिंदी में बात की वाइट हाउस के अंदर भी बाहर भी सबसे वो और बात है इंडियन एनराइज भी जो हैं वो इतने एहमक हैं कि उस दौरान लड़किया नाच नहीं थी बाहर मैंने का दस पाकिस्तानी MP एलेक्ट हो गए हैं कैनड़ा के अंदर तुम नाते रहो करते रहो दोनों मटीरियल एक ही है लेकिन सेविंग ग्रेस इंडिया का इट्स दिमाक्रसी यू कि टॉक अबाउट इट यू करिटिसाइज देम यू किन हैब 5000 प्लिटिकल पार्टी इन वन कंट्री माव इस्ट्रेबिलीन भी चल रहा है सेपरेटिजम भी चल रही तलंगाना मूव्मेंट से भी गुजरे मौपिला जो किलिंग अफ हिंदूस है उसको भी समझ गए वो टीटू सुल्तान कौन था उसको भी लोगों पता चल गया कि क्या है आप के हां बाबर टू का मिसाइल फेलो गया जस्ट इमेजिन कि यह मिसाइल इस कॉल बाबर यह कोई विंडूस का सॉफ्ट्वेर है कि 3.1 से विंडूस एंटी आ गया बाबर टू चला दो कि वेन यूर टेस्टिंग मिसाइल्स विट डाउट ऑन दी बेसिस के इस से हिंदू डर जाएगा तो आप यूए जेनल सेंबली में कहा जा रहें बाबर के जमाने में जाईए गोड़े के उपर आईए बाबर में मारे तो सारे अपने पिशावर एरिया के मुसलमानों को उ पुश्यवड से लूट मार गरे वाफ से चल आगे वो तो आप कपता ही नहीं कि अच्छा फिर मां के पैर के नीचे जंनत है साब की माँ हिंदू हैं को औरतों की फोजिदी कहीं से उस से नफृत मां से नफृत और मां के पैर की नीचे जन लिए यह दोनों चीज़ आप सा of our mother tongue. We are ashamed of our origin. We don't know के शलवार कमीज is sleeping dress उसको national dress बना दिया अरे ये कॉलर वाले कमीजे हैं तो कहीं नहीं थी कुड़ते होते थे ये लुंगी होती थी वो पहन के जाए ना फिर ये जनरल एसेंबली में वो भी पंजाबी लुंगी जिसमें भागते वे एक टांग बाहर निकला आती है वो कोई दूसरी नहीं है जिसमें जैसे साउथ इंडिया में है थोड़ा साथ भी महजब भी लगता सर एक चीज़ और है ये के डरा के इज़त कराना यहां पर मतलब किसी दुनिया के किसी मुलक में ऐसा नहीं होता कि आप किसी के ओपर ये कहें कि अगर कुछ बोला आपने हमारी करुप्शन के ओपर यानि हास दौर पर फाज की तो आपको जो है पांच लाग जर्माना देन ऑर दो सल कैद होगी फरउख नसीम जो इनके केस चला रहे है उन्होंने आज पेश कर दिया है इस बिल को पास कराने के लिए तो वैजा कराना पर की ना बोले आसे पर 팔स कराने के लिए पास हो भी जाएगा सब इनके जाहरे थो है ठीज़त देनके यह बटे और ये डरा के इज़त कराना जो है वो समझने हैं इनकी करॉप्शन पर कोई ना बोले आसिन सलीम बाजवा पर कोई कुछ ना बोले किसी को कुछ ना कहें कि आपने डियर्चे क्यों बनाए ये क्यों कि वरना पिर ये सीधे सीधे आपको दो साल के लिए मतब जेल करा देंगे और पांच ला है पंजाब टूटे सबको डर लगता पंजाबियों बंगालियों से के वर वर वन के नियुमेजिन क्या इस्ट और वेस्ट में क्या dominant forces थी जहां कोई absolute majority नहीं था आपने 1953 में और इस तरीके से हर एहमदी का घर लूटा है आगें लगाई हैं इसके अंदर आप इसके अंदर क्या out of 400 mullahs not two could agree के इस्लाम की definition क्या है तो आप उस जगह से आरे 1953 is just 5-6 years after Pakistan was created and the people who helped create that monstrosity were slaughtered. जो लोग सोच नहीं सकते थे कि उनका यह हशर होगा उनको वैसे करम की भी बात होती है थोड़ा बहुत सीख लेना चाहिए Hinduism से पंजाबी में कहते हैं पैड़े कमा दे पैड़े नतीजे. अहमदी इस अचाहिए आपके शीया हजरात जो यू-पी के थे उनका था उनको बड़ा शूक था पाकिसान बनने का इतने जूते पड़े पाकिसान बनने के बाद होश ठिकाने आगए. इनको ये पता नहीं था शीयाँ को कि पूरी दुनिया इस्लाम में सिर्व हिंदुस्तान में पना मिलती थी शीयाँ को इसलिए अरब वर्ल में शीया था ही नहीं चुक के रहते हैं वो पहाड़ों के अंदर लबनान के साउथ में. डरानों शीया कंट्रीज इन एजिप जो फात्माईन का था एक शीया नहीं है वहां पर अलाजर यूनिवस्टी जि अधिये हैं कि वह अगोजिए को रहा है वहां फुर्म आपसे कुछे कहा के वहां के लोग हम क्या करें वो नागालेंड ही जाएंगे ना. इंदुस्तान से ही रापता होगा ना. का मैलडा इस डूब रहा है चाइना अपना गार्बिट डंप कर रहा है मैं इसके पास जाएगा तेशाल कहा जाएगा आप अपना गवादर नहीं संबाल सके अब दुनिया में इंडिया का मुकाबले करने जा रहे हैं अभी मुझे यह यह भी गवादर समझे याद आया मैं तुइटर पे किसी ने लगाई थी पिक्चर बलके मैंने रिटुइट भी किया है कि कोई महाँ पर स्टैच्व बनाना नहीं आता पाकसांजियों को मैंने इक इकबाल साहब अनका स्टैच्व देखा उनकी शकल और उनकी स्टैच्व में इसकी जूरूत है कही जैसी हमने ब believe that the statue is different from the man's face तो जब की यह हालत हो तो आपको जिना साब के तोड़ना जिना साब ने हजारों के स्टैच्व तोड़ दिये आपको पता है हॉक्स बे के हट जो है सारे यह सब जिना साब ने अंग्रेजों से कब्जे में लिये थे और फिके थे बाद में आपका मुल्क आपके के फाउंडर ने बेचा जमीने बेची अमेरिकन अम्बैजडर जिब पहला आया उसने का इस लुक्स लाइक रियल रेल एस्टेट प्रॉपर्टी प्लेस रादर देन पाकिसान फाउंडर्स हों लेकिन सार उनके पास टाइम इतना कहा था फॉर्टी सेवन में पाकिसान वा जल्दी जल्दी किया हो ना आते के साथ ही हॉक्स बेस एंट्स पिटी सारे हट वर्ट का के मेरा बंबे में यह प्रॉपर्टी उनके पहले ओर्डिन्स आप देख लीजे क्या है यह ऐसे मुल्क है जिसका प्राइम मिनिस्टर कैबिनिट मीटिंग कुछ चैर नहीं कर सकता जिसके लौ मिनिस्टर को कहा है विए डिसकॉसिंग सम्टिंग चिक्रिट देफोर यूट रिटेंट इस मूजिंग वह भागगा इंडिया जाके उन्हों पनावाली कलकत्ता में लेकिन सरी मुझे यह बताईए कि यह पाकिस्तान एजुकेशन में पढ़ाई लिखाई में इतना पीछे क्यों रहे गया वारत में भी लोग ठीक टाक हैं वह बंगला देश तो फैर हमारे से कहीं मैच ही नहीं होता क्यूंकि जिस वक्त आप बाकी पहले के या अभी के लोगों को अगर देखें इवन अगर आप सर्फ टीवी चैनल्स देखें जो मैं देखती हूं अ और वहां पर आपको दो चाइए एक दो यह से दिखेंगे जो शायद इतना कोई ना बात करें हमके पास इतनी इनफॉर्मिशन ना हो लेकिन क्यूंब आम तरु पर वहां के मुसल्मान ही होते हैं इंडिया को और मैं हस रही होती हूं मैं वह डिबेजर में नहीं भी होती न मां बोली में यह दुनिया का वाहिद मुल्क है इसके उपर दुश्मन की बोली नाफिस की गई है जो आप मैं उर्दू में बात कर रहे हैं यह तो पाक से उन्हें की जबान ही नहीं थी थाट परसंट तो बंगाली थे उनको तो जाने दें उन्होंने तो पहले ही रिजएक लोग बाकी तुम कच्रा हो वही जो हिसाब था कि यह को मुसल्मान है टामिलादू को मुसल्मान तो होता है लखनों का एक दम टिचिन वी आर विक्टिम्स आफ आर ओन रेसिस्ट कंटेम्ट फर आफसेल्स कि हमें अल्ला ताला ने तुर्क क्यों नी बनाया ये गंदा हिंदुस्तान इससे पाक हो जाओ ये तभी तो पाकिस्तान बनेगा जब आपकी सोच में हिकारत है अपने पड़ोसी की आप एजूकेशन कहां से करेंगे जबान आप मुझे एक स्कूल बताईए पूरे पाकिस वान स्कूल मेरे जब तक मैं था तो पंजाब एसम्बली में आप पंजाबी बोलने पर मेमान थी इतनी गंदी उर्दू सुनने में आती थी वहां कि यूस्टू बी लाफ अबगल जैसे रो को रो नहीं कह सकते पाकिसे नहीं रा कहते पंजाबी में कहते हैं रा का रॉव मीट राके वहां दे नाम नहीं पता इनको इनको भारत हिंदुस्तान इंडिया में फर्क नहीं बता सकते यह जो सिंदू पे रहने वाले हैं जा इंडिस बहता है उनको नहीं पता इंडिया क्या मौंज़दार संभाल के रख्था हुआ यह कहीं इंडिया गुंदागर्दी के मूड में आगया इतनी किता ही होगी आपकी यह शुकर करें कि यह माइल मैनेर्ट पीपल और अल्ड दिमांड फॉम पीपल विवेड़ इन उप्युपाइड देम इस बिट रिस्पेक्ट वर देर ओन civilization which is five to ten thousand year old आप उनसे के नहीं आप तो जोला के जमाने में थे क्यों के अरब में हमने जाहिल कह दिये लोग अरे भाईया चंद्रा गुपता मौरिया को तुम जाहिल कह रहे हो गुपता डैनिस्ट्री को तुम डिजेक्ट कर रहे हो तुम कह रहे हो कि मौंजुदारों में जाहिल लोग रहते थे आख तक नहीं कोई अरब यह civilization आई जो उसकी हो करीब में मौंजदारों के करीब में हो there's nothing there nothing compared to the sciences and architecture and the mathematics that originated from भारत उसका जिकर किया ना मौती साथ में किसकी जब जहूरियत होती जब हिंदुस्तान में कुछ होता है तो दुनिया भर में effect होता है यह कब पाकिसानी को समझ में आगा कि दुनिया में एक ही मुल्क रह गया जिसने multiple nationalities multiple religions multiple जबाने साथ में बैठी भी हैं वहां भी भी दादागीरी चल रही है कोई मुसल्मान ही नहीं इंडिया में जिसका नाम इंडियन हो तो बर्दाश्ट करेंगा यहां कि हिंदुस्तान में आप आये लू मार करने नाम आपका आख तक एक हजार साल में एक किसी इंडियन मुसल्मान का नाम अशोप नहीं है अब जरूर हैंगे सर्वेंट नौकर होता ना या अब्दी भी कहते हैं इन अरब वर्ल्ड ब्लैक पर्सिन इस कॉल या अब्दी एजन इंसल्ट अबी सर्व दो दिन पहले बलके शायद एक दिन पहले एक वीडियो आई है शायद आपने देखी हो सोचल मीडिया पर लगी हुए तालिबान ने कुछ लोगों को फांसी दे दी और कहा के जीए किड़नापर से तो उसमें पाकिस्तान में कहा जा रहा है यहां भी होना चाह जाती हैं यह वैसे वैसे मर जाते हैं इनकी जिन्दगी में खुश ही नहीं हैं यह दो लोगों को खुश नहीं देख सकते यह वही मुल्क जहां लवज बच्चा बाजी इजाद हुआ वहां आप LGBT राइट्स दे ही नहीं सकते कि वैसे आप जना करें बच्चों से अलहम्द इंडिया में भी LGBT राइट्स हैं उस पर कतल गर्धन काड़ दो उसकी बच्चे एग्जिबेट करते हैं टांगे के आगे बिठाते हैं यह शादी में जहज के साथ लड़का भी आया हमारे और यहां हमारे मेरिस्टर शेख रशीद विल्कुल साब यहां पर शेख रशीद स यहां पर भी तालिबानी किसम का तो यही इसी महौल में तो पैदा हुए थे वो इनकी अम्मा और तमाम पाकिस्तान में जो खवातीन हैं जिनकी अरेंज मेरिज होती है आप अंदाज़े लगाईए डी फॉर्स्ट मेल दे एवर मेट इस इवान हो शी है सेक्शियल रिलेश कि यहां उनको दे दिया जाता है कि रिष्टे उनके हो जाते हैं यह सोचा आपने कभी इसलाम की बात करते हैं वहां तो प्रॉफट महम्मद को प्रॉपोस किया था खदीजह ने कहां के जूट हम पर कहां पर ला दिया इंडियन सिविलाइशेशन जाके तो देखिए आप उनके स्ट्रक्चर तो देखिए जहां कामा सुत्रा निकली दुनिया में वहां आपने लाके शरीया नाफिस कर दिया अरे भाई अगर करना था तो यह चार बीबियों का लॉंडियों को रखने की इजाज़त शरीया में कहां से आ गई अजए उनका मीडिया सर आप जाते र कहां से आएगा दस हजार पंजाबी इसाई पाकिस्तान के बैंकॉक में रेफ्यूजी कैंप्स में पड़े हुए और आपको पता है जो मुसल्मान जाते हैं जाली रेफ्यूजी बनके थाहिलिंड में उनका काम है उन इसाईयों को तंग करना और रिपोर्ट करना के अज़ करना इसाईयों कया फ्रेफित व क्यूंत थाहिए बनका इस कशन एपर साईयों कि अकृत कि विए पादोस कई भी गज़ें इस मशले क३रिए यह बनका नहीं ना बनके डेनधे थिरूंति कि पंजा कितने सबाब हैं काउंटिंग कर रहे हैं कि अकाउंटेंट है या दुनिया का बानी है भूल गए हम लोग हम समझ रहे हैं कि वो भी कुछ चीफ कमिशनर बैठेगे वह बताएंगे कि आरहे मुझे मुझे एक साब कह रहे थे कि कि वो कबर में जवाब क्या दोगी किस तरह की बाते करती हो तो मैंने का वो जो सुना था दो फरिष्टे बैटें किस काम के वही बताएंगे ना मैंने क्या किया मुझे मैं क्यों बताओं वो देखो फुरता है उलगे में एक आद्म और दो फरिष्टे पैकेज़ डील है कंडे पे बैटे पे लिख रहे हैं इस वक सारी डि तो इस तरफ मत चाहिए उसको दूर से सलाम हमें यॉरप का कल्चर नहीं चाहिए हमें यॉरप का स्रेवीजा चाहिए वीजा और प्रोड़क्ट चाहिए ना ये कोई किसने बना इंटरनेट कनेक्ट जिसमें हम बात कर रहे हैं कि किसी ने सोचा ही होगा ना के हाव तो यूज इस टेक्नोलोजी सो देट पीपल कें टॉक और यह पूरा गुदर गया पूरी दुनिया में लोगों आपस में बात्चीत की सलूशन निकाला हमने क्या किया इजिप्ट ने कुछ निकाल दिया है ये पाकिसन से कुछ बना है इसी अब अब कोवड़ नाइटीन में निकल जा भरे जा रहे सारे ब्रिटन जा रहे है अच्छा फ्रांस में बैठे में करें ना पूरा इंच नाट गुड वी वहां ब्रिटन अच्छा मैंने इस पर इंवेस्टिगेट करने कोशिश की कि यह कैसे कि आप फ्रांस में अप्लिकेशन बड़ी असान होती है ब्रिटन में फ्रेंची जो है ना यह हमाने नहीं हमें नहीं लाइक करता मेरी दादी जो थी फ्रेंच ती मिरसने भी मुझे लाइक नहीं किया था अच्छा बेवकूट लोगों से वास्ता पड़ता है इससे सिम्पल तिंग यह लिवि एक किष्टी में ले जाएगा आजमी ले जाके कहीं लिवर्पूर पर छोड़के आएगा और वहां सुना घर फ्री में मिल जाता है अब मिनिस्टर पैठा वाइए हेल्थ मिनिस्टर पाकिस्टानी है लौ मिनिस्टर हिंदुस्तानी है पूरा अब क्या करोगे बरतानिय को खा जाओगे पूरी कैबिनिट में टेबल पे देरा सिक्स पीपल ऑफ इंडियन पाकिस्टानी बैग्ग्राउंड मुस्लिम भी हैं हिंदू भी हैं नमबर टू मैं इस पाकिस्टानी बस ड्राइवर सन और क्या चाहिए आपको एक थी है वो पाकिस्टानी वो आपने देख हो तुम बैठके तो दिखाओ इरान की किसी पार्लिमेंट में या पाकिस्तान के या अफगानिस्तान की जब तक तुम्हारा बाप कुछ ना हो तुम्हारा नाम ही नहीं होता आप बेन अजी भुट्टो होने के लिए जुल्फेकार यली भुट्टो जैसा आदनी की बेटी होना पड़ता है और मर्यम खेर लॉट ऑड़ रिस्पेक्ट वर हर बची टू इस बिकॉस फादर बंदर नाइके भी जो थी वह अपने अबा के साथ की लिए इंद्रा गांधी भी कम्स प्रम दाड़ जिस मुल्क में औरत को पूरा हक है सौरिल्टी का मेंबर पालम वहां हो रोई जा रही है माया इस सफर्ट सो माच अरे बीबी में सफर कर दी जा सुमालिया जाओं बड़े केक पेस्टी में के हलाग भी हमारी जान छोड़ो जहां औरतों को शाम को जॉग करने की पूरी अजाजत हो और कुछ सोच ना सके उसको छेड़ने का आज मैंने वहां व लोग तमाश करें हैं और चपल से रिटालियेट कर रही है ए खेरत लोग इनको तो जननत में मिलेगी न वह भी तीन सौ फीट की उस्चे कर में लगे मैं पढ़ने में क्या लिखता तीन सौ फीट की आप आपकी गल्फर्ट लोग आप नीचे बैठे हुएं और कि भगता र क्या सोच है के तीन सौ फूट उंची हूर टार्जन को बुला के रसियां फेक के जा रहे हुएं और सबसे बड़ा अट्रैक्शन इनको बस यह है और कुछ नहीं है बस यह है मैं आपका कहा कि वो लाइबरी की तलाश में है आर्श कार्समी मैं आप शॉपिंग मॉल भी यह बता रहे हैं मैं आपको वाट्साइप कर दूंगी के जी साइन्स वगरना सब हमारी इजाद है यह तो अंग्रेदों ने चोरी कर लिया है हमसे तो वह होगा वैसे मैं यह और कुछ अभी बताओं कि आज मेरी बेगम हस्पतायल हस्पतायल सब काट कूट के घर वापिस वेरी गोड और आज तो वैसे भी डॉटर्टर्स दे है तो मैंने कहा के बिल्कुल अभी नताशा को नहीं बताती जेगा गिफ्ट देना पड़ेगा थैंक यू सब्सक्राइब करता हूं कि वीडियो को अपने अन तक देखा होगा और यह वीडियो आपको काफी पसंद का बटन जुरूर प्रेस कर दें ताकि हम आपके लिए ऐसी इंट्रस्टिंग और इंफर्मेटिव वीडियो लाते रहें और यह वीडियो आपको कैसी लगी अपने विचार हमें कमेंट सेक्शे में लिखकर जरूर बताएं तो अगली वीडियो तक आप अपना ख्यार रख